Very good morning to all my dear friends. मैं हूं प्रशांत मावानी। I hope you all are doing good. आज 10th July 2020 है, दिन है फ्राइडे। दिन की शुरुआत करेंगे फ्रैंकलिन डी रूजवेल्ट के एक बहुत इंटरेस्टिंग कोट के साथ। Men are not prisoners of fate but only prisoners of their own minds. हम हमारे ही दिमाग के द्वारा क्रिएट किए गए पिंजरों के गुलाम बन जाते हैं, उसी के हम कैदी बन जाते हैं। जितना हमारा बड़ा विजन है या फिर विजन होगा अपने प्रति, अपने समाज के प्रति, अपने परिवार के प्रति, right, whatever it is, आप किसी भी चीज़ के ऊपर इसको अप्लाई कर सकते हैं। जितना आप बड़ा सोचेंगे, जितना आप, जो एपीजे कलाम साहब भी कहते हैं कि अगर सपने देखने ही हैं तो बड़े सपने देखो, क्योंकि छोटे सपने देखना जो है वो कहीं ना कहीं you know भय से हमारी एक बाउंड्री हमने बनाई है, तो ये सारी चीज़ों से, ये पिंजरों से हमें निकलना चाहिए। हम हमारी किस्मत के बारे में कहते रहते हैं कि मेरी किस्मत ही ख़राब है, but it's not your luck या फिर फेट। ये जो है वो आप आपने जो खुद ने पिंजरा बनाया है वही आपके लिए एक बुरी बात है। तो थिंक अबाउट इट, सोचिएगा इसके बारे में। इसके साथ डियर फ्रेंड्स, StudyIQ की टीम ने मिलकर एक स्मार्ट कोर्स डिजाइन किया है। ये स्मार्ट कोर्स सिविल सर्विसेज की एग्जामिनेशन के लिए है, प्री और मेंस दोनों एग्जाम्स को कवर करता है ये स्मार्ट कोर्स। ज्यादा जानकारी के लिए डाउनलोड करें हमारा मोबाइल एप्लीकेशन। 10th July 2020 तक, यानी कि आज लास्ट डे है ईएमआई ऑप्शन का, तो इस ऑफर का जो फ़ायदा है वो ज़रूर उठाइएगा। Make the most out of it. आज के लेक्चर के पीडीएफ को डाउनलोड करने के लिए check out my Telegram channel, you can follow me on Facebook. Lecture को दूसरे स्टूडेंट्स के साथ शेयर ज़रूर करें। वीडियो पसंद आता है then hit the like button. And dear friends, एक बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज़, आपके प्यार से, आपके सपोर्ट से, आपके ट्रस्ट की वजह से हम 8 मिलियन सब्सक्राइबर तक पहुंच गए हैं। अब हमारा जो नेक्स्ट टारगेट है वो है 9 मिलियन सब्सक्राइबर्स। तो अगर आपने इस चैनल को सब्सक्राइब कर लिया है तो thank you very much. Can you also do us a favour, क्या आप दूसरे लोगों को भी बता सकते हैं हमारे वीडियोस के बारे में, हमारी चैनल के बारे में, जो ऑसम वीडियोस अलग-अलग फैकल्टीज हर रोज़ बनाते हैं और इनसे जो कैपेसिटी बिल्डअप होती है, तो ये सारी चीज़ों के बारे में दूसरे लोगों को ज़रूर बताइएगा और मेक श्योर कि वो भी सब्सक्राइब बटन को हिट करें। Thank you very much dear friends. आज हमारे टेबल के ऊपर हैं तीन इंपॉर्टेंट आर्टिकल्स। आज तो मैं यही सोच रहा था कि एक ही आर्टिकल को डिस्कस करें, इतना इंपॉर्टेंट आर्टिकल है, चाइनीज़ 5G के बारे में है, टाइम्स ऑफ इंडिया का ये आर्टिकल है। The Hindu न्यूज़पेपर के आर्टिकल्स के ऊपर अगर आप नज़र डालेंगे एडिटोरियल पेज के ऊपर, then you will find कि जो हमने यूनिवर्सिटी के बारे में बात की थी तो इसको लेकर दो आर्टिकल हैं, लेकिन मैंने सारे के सारे पॉइंट्स जो हैं, रिसर्च वाला पॉइंट, सारे पॉइंट्स कल ही मैंने डिस्कस किया। तो आज अगर आपका पहला दिन है तो मेक श्योर कि कल का जो लेक्चर था 9th July वाला लेक्चर, वो आप ज़रूर देख लीजिएगा। तो मैं बात कर रहा था इस पर्टिकुलर टॉपिक के बारे में, चाइनीज़ 5G। ये इतना इंपॉर्टेंट टॉपिक है कि मैं पहले यही सोच रहा था कि इसके अलावा आज कोई दूसरा टॉपिक डिस्कस नहीं करेंगे, लेकिन फिर सोचा कि चलो दूसरे दो टॉपिक्स हैं, वो भी इम्पोर्टेंट है, एक पॉलिटिक्स और क्रिमिनल्स और क्रिमिनलाइजेशन ऑफ पॉलिटिक्स, या फिर हमारे देश में जो पॉलिटिक्स में क्रिमिनल्स हैं, तो इसको लेकर एक आर्टिकल लिखा गया है। सुप्रीम कोर्ट ने एक डिसीजन लिया है और नन गेन्स, ये डब्ल्यू एच ओ और यू एस ए के बारे में लिखा गया एक आर्टिकल है और कुछ इंपॉर्टेंट न्यूज़ आइटम्स को देखने वाले हैं। तो डियर फ्रेंड्स, स्टार्ट करते हैं हम चाइनीज़ फाइव जी, एक बहुत ही इम्पोर्टेंट टॉपिक है ये, as I told you. Now the thing is, आपको पता है कि चाइनीज़ ऐप्स जो हैं उनको बैन किया भारत सरकार ने। फिफ्टी नाइन ऐप्स को पहले बैन किया गया था, ऊपर से थर्टी दूसरे ऐप्स, डिफेंस जो हैं हमारी इंडियन आर्मी ने, हमारे जो सोल्जर्स हैं, पर्सनल हैं इंडियन आर्मी के, उनको बताया है कि टोटल कुछ एटी नाइन मोबाइल एप्लीकेशंस हैं, वो आप डिलीट कर दीजिए। सिक्योरिटी पॉइंट ऑफ व्यू से ये बहुत ही इंपॉर्टेंट डिसीजन है और मीन्स एक ऑर्डर दिया गया है, इट्स नॉट अ रिक्वेस्ट, समझ रहे हैं कि ऑर्डर यानी कि डिलीट करना ही है, अगर नहीं किया तो फिर आप प्रॉब्लम में आ सकते हैं। तो ऐसा 89 ऐप्स हमने डिलीट किया और इसमें ज़्यादातर जो ऐप्स हैं वो चाइनीज़ ऐप्स हैं। दूसरे देश जैसे कि यूएसए भी, जो लाइक माइंडेड कंट्रीज़ हैं, जो डेमोक्रेटिक कंट्रीज़ हैं, तो कुछ ऐसे देश हैं, यूरोप के कुछ ऐसे देश हैं, फिर यूएसए हैं जो चाइना के ऐप्स के ऊपर बैन लगाने के बारे में डिसीजन ले रहे हैं। फाइव जी हमने यूएई के बारे में डिस्कशन की थी, लेकिन फिर भी आ, कल मुझे पता चला आ, कि बहुत सारे नए स्टूडेंट्स इस सीरीज़ के साथ जुड़ गए हैं। पुराने जो स्टूडेंट्स हैं उनको बी आर आई के बारे में मैंने आ, कई बार समझाया है और कल मैंने एक प्रश्न पूछा था कि आप में से कौन ऐसे स्टूडेंट्स हैं जो बी आर आई के बारे में जानना चाहते हैं, और लकीली आज देखिए, मैंने कहा था कि मैं जब भी ऐसा मौका मिलेगा तब डिस्कस करूंगा, लेकिन आज वो मौका मिल चुका है। तो हम बी आर आई के बारे में भी आज विस्तार से चर्चा करने वाले हैं। और देखिए, बहुत सारे ऐसे जो फाइव जी के बारे में हम बात कर रहे थे, तो फाइव जी में बहुत सारे ऐसे देश हैं, जैसे कि यूके की बात करें तो यूके बहुत ही five G means Chinese five G को, फाइव जी कंपनी जो हैं, जैसे कि ह्यूवेई और एक दूसरी कंपनी है ज़ेड टी ई, तो ये कंपनीज जो हैं ये इक्विपमेंट बनाती हैं, जो भी डिवाइसेस हैं, वायर एक्सेट्रा, जो भी चीज़ें चाहिए, राइट, टेलीकम्युनिकेशन इक्विपमेंट्स, तो ये आईटीसी प्रोडक्ट्स जिसको हम कहते हैं, इंटरनेट एंड टेलीकम्युनिकेशन कम्युनिकेशन इक्विपमेंट्स, तो ऐसे आईटीसी प्रोडक्ट्स को बनाती है ये कंपनीज। अब डेंजर ये है, मीन्स जो रेड फ्लैग है इन कंपनीज के साथ, मीन्स इन कंपनीज के साथ काम करना डिफिकल्ट क्यों है?
या फिर प्रॉब्लमेटिक क्यों है? प्रॉब्लमेटिक इसलिए है क्योंकि ये यूएई और ZTE कंपनीज ऐसी हैं जिनके कनेक्शंस हैं चाइनीज़ गवर्नमेंट के साथ, चाइनीज़ आर्मी के साथ। दूसरी एक चीज़ ये है कि चाइनीज़ कंपनीज जो हैं, चाइना में एक लॉ है, एक नियम है कि चाइनीज़ कोई भी कंपनी क्यों ना हो, अगर चाइनीज़ गवर्नमेंट को, अगर चाइनीज़ सरकार को कोई डिटेल चाहिए, राइट, इमरजेंसी के टाइम पर जो चाहे वो इन कंपनीज को करना होगा। आप सोचिए एक सिचुएशन कि अगर फ्यूचर में डेली फाइनेंशियल न्यूज़ एनालिसिस में मैंने इसको डिस्कस किया था कि फ्यूचर में अगर कोई ऐसी सिचुएशन होती है, फॉर एग्जांपल हमारी ग्रिड की बात करें, जो इलेक्ट्रिसिटी की ग्रिड है, तो इसको डिजिटली कंट्रोल किया जाता है। तो बहुत सारी चाइनीज़ कंपनीज ने अवार्ड्स मीन्स कॉन्ट्रैक्ट वो जीते हैं, उनको अवार्ड किए गए हैं और वो हमारी ग्रिड को मैनेज करते हैं। आप सोचिए कि चाइनीज़ गवर्नमेंट अगर एक ऑर्डर दे दे इनको कि आप वहाँ से निकल जाइए और सारा जो इंडिया का इलेक्ट्रिक इलेक्ट्रिसिटी का जो भी सेटअप है ग्रिड का वो बंद कर दीजिए, उसको शट डाउन कर दीजिए, एक ही झटके में कितने करोड़ों रुपए का, अरबों रुपए का भारत को नुकसान होगा। फिर क्या आपको लगता है कि सिर्फ एक स्विच ऑन करने से ग्रिड बैक टू नॉर्मल हो जाएगी? नो, बहुत सारा डैमेज होगा और फिर से इसको स्टार्ट करने के लिए भी आपको दो तीन दिन शायद लग जाए। आपके यहाँ पर हम जानते हैं कि हमारे यहाँ पर तो चीज़ें इतनी स्लो हैं कि इलेक्ट्रिसिटी का कोई पोल है, कोई ऐसा खंभा है हमारे घर के पास, तो उसमें कुछ हो जाता है तो भी दो तीन घंटे लग जाते हैं। तो पूरे देश की ग्रिड अगर ये बंद कर देंगे तो क्या सिचुएशन होगी। फिर जहाँ तक मेरी समझ है, जहाँ तक मेरी नॉलेज है, तो ये जो जियो है, जियो को छोड़कर वोडाफोन, फिर एयरटेल एक्सेट्रा जो भी कंपनीज़ हैं, तो वो भी फोर जी की बात करें तो फोर जी में चाइनीज़ कंपनीज़ जो हैं उनका सेटअप, उनके द्वारा क्रिएट किया गया जो हार्डवेयर सेटअप है, इसका इस्तेमाल किया जा रहा है। अब आप उनको सॉफ्टवेयर सेटअप दे देंगे, फाइव जी अगर आप उनको दे देंगे और सारी चीज़ें इंटरनेट और ये सारी चीज़ें भी वो बंद कर सकते हैं, साइबर अटैक किए जा सकते हैं। तो दिस आर द थिंग्स. ये ऐप जो हैं, तो ऐप से हमारे ही लोगों का डेटा कलेक्ट करना, ये सारी चीज़ों के बारे में भी हम बात करने वाले हैं। अब फाइव जी जो है, इसमें अगर ह्यूवेई और ZTE कंपनीज ने पूरा इसमें पूरी दुनिया में लेट्स से या फिर जितने अलग-अलग देश इसमें आगे चलते मीन्स आगे इसमें जुड़ते जाएंगे, उतना ही ये फाइव जी अम्ब्रेला जो है चाइना का, ये स्ट्रॉन्ग होता जाएगा। ऑस्ट्रेलिया ने भी इसको रिजेक्ट कर दिया है, means Australia was going for this thing और ऑस्ट्रेलिया ने भी ह्यूवेई कंपनी के इक्विपमेंट्स और इन सारी चीज़ों के रिजेक्ट कर दिया है। तो फाइव जी अम्ब्रेला जो है, इसमें फिर आपके ऐप्स, फ्यूचर में आपके इन्वेस्टमेंट्स और धीरे धीरे करके आपकी पूरी सरकार जो है वो ही फाइव जी ऑपरेट कर पाएगा। कहने का मतलब यह है कि टेक्नोलॉजी का इतना पेनिट्रेशन हो जाएगा कि सारी चीज़ें, आप सोचिए कि ग्रिड बंद करने की वो धमकी दे देंगे, फिर आपकी पूरी जो बैंकिंग सिस्टम है, इंटरनेट बंद कर देंगे तो पूरी बैंकिंग सिस्टम बंद हो सकती है। आपके डिफेंस और इन सारे सेटअप के ऊपर फ्लाइट्स एक्सेट्रा, ये सारी चीज़ों में जो डिजिटल कम्युनिकेशन का इस्तेमाल होता है तो उसको डैमेज किया जा सकता है। तो हम सोच नहीं सकते उतना कंट्रोल जो है वो 5G के आने से अलग अलग देशों में अलग अलग लेवल पर इनका कंट्रोल आ जाएगा। एक बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज़ है आपकी स्क्रीन के ऊपर जो केक है, ये फोर लेयर्ड या फिर जो फोर टियर केक हम कहते हैं, तो इसमें जो बॉटम है, ये वाला पोर्शन जो है, जो इसका बेस है, ये है belt and road initiative. Belt and road initiative के ऊपर चाइना जो है वो let's say digital silk route बनाना चाहता है। उसके बाद मेड इन चाइना 2025, ये उनका एक लक्ष्य है। If you don't know then let me tell you, China already एक एक लंबे टाइम से चाइना दुनिया की एक मैन्युफैक्चरिंग हब के तौर पर, एक ऐसी मार्केट जो दुनिया की मैन्युफैक्चरिंग हब है ऐसा जाना जाता था, लेकिन अब वो इसको और एक नए लेवल पर ले जाना चाहता है। और फोर्थ जो है वो है चाइनीज़ स्टैंडर्ड बाय 2035। ये सारी चीज़ें मैं आपको एक्सप्लेन करूंगा। सबसे पहले समझ लेते हैं इस digital, not digital, let's start with BRI, belt and road initiative. China के इतिहास में अगर आप जाएंगे तो आपको पता होगा कि सिल्क रूट, सिल्क जो है उसका जन्म हुआ चाइना में। और सिल्क जो है मीन्स एक ऐसा वक्त था, मैं बहुत सारी स्टोरीज में नहीं जाना चाहता, I will be very brief here. थोड़ी बहुत बेसिक अंडरस्टैंडिंग जो है वो आपकी भी होनी चाहिए, अगर नहीं है तो फिर जो किताबें हैं हिस्ट्री की, NCERTs में आप पढ़ेंगे तो चाहे सिल्क रूट और इन सारी चीज़ों के बारे में आपको चैप्टर्स में इंफॉर्मेशन मिल जाएगी। बेसिकली यह है कि सिल्क जो है इसका जन्म हुआ चाइना में। You won't believe कि एक हज़ार साल से भी ज़्यादा ये सिल्क बनाने की मेथड जो है उसको सुपर सीक्रेट रखा गया था। दुनिया के किसी देश को इसके बारे में पता ही नहीं था। अगर आपको सिल्क चाहिए तो चाइना से ही वो सिल्क आपको मंगवाना पड़ेगा। तो ये सारे रास्तों से, रोडवेज के माध्यम से ले, लेकर अलग अलग जगहों तक, ये यूरोप में कुछ ऐसे राजा थे जिनके पास एक सिल्क का रुमाल था और वो एक बहुत बड़ी शान मानी जाती थी कि इनके पास सिल्क का रुमाल है या फिर एक व्हाटएवर कोई भी कपड़े का पीस है या फिर शर्ट है, पैंट है एक्सेट्रा। तो it was means एक टाइम पर इसकी बहुत ज़्यादा वैल्यू थी ये जो सिल्क है उसकी। तो सिल्क रूट यानी कि चाइना का जो एक ट्रेड का रिलेशनशिप है, एक हिस्टोरिकल रिलेशनशिप है। जब हम इंडिया और यूएई के बारे में बात करते हैं, इंडिया और ओमान नाम का जो यहाँ पर देश है, तो हज़ारों सालों से इस्लाम की स्थापना से पहले यहाँ पर रहने वाले लोग जो हैं वो भारत आए हैं, भारत से वहाँ पर गए हैं, तो ये ट्रेड चलता रहता है। तो आज जब हम डिप्लोमेटिक लेवल पर बात करते हैं ओमान के साथ, तब हम कहते हैं कि हमारे तो हिस्टोरिकल रिलेशनशिप हैं। इसी प्रकार से चाइना इन देशों को ये बता रहा है कि हमारे भी हिस्टोरिकल रिलेशनशिप थे।
सिल्क रूट एक बहुत ही इंपॉर्टेंट कड़ी है जिसने हज़ारों सालों से हमें और आपको ज्वाइन करके रखा है। फिर हुआ क्या कि चाइना का डेवलपमेंट हुआ, चाइना का इकोनॉमिकल ग्रोथ हुआ। अब ये जो स्विगी है, फिर अमेज़ोन है, जो भी एक्सेट्रा ऐसी कोई कंपनी है जो हमें घर बैठकर चीज़ें प्रोवाइड करती हैं, इज़न्ट इट? तो अब हमारी आदत आप ऑब्जर्व कीजिए, ये सारी चीज़ें आपको किताबों में पढ़ने को नहीं मिलेगी। Let me tell you, you have to observe this things कि अब हमारी आदत कैसी होती जा रही है। अब हमारी आदत ऐसी होती जा रही है कि खाना खाने के लिए हम you know पहले बाहर अगर को, घर पर कोई नहीं है तो हम we used to go out and collect food, take away लेकर आते थे। अब हम वो भी नहीं कर रहे हैं। अब हम ऑर्डर कर देंगे अपने स्विगी या फिर जोमेटो एक्सेट्रा से। अगर कोई किताब चाहिए तो आप बुक स्टोर में पहले जाते थे किताब खरीदने के लिए, अब आप फ्लिपकार्ट या फिर कोई भी ऐसे प्लेटफॉर्म के ऊपर से ऑर्डर कर देंगे। तो चीज़ें जो हैं वो और ज़्यादा ईजी बना दी इन सारी कंपनीज ने। बीआरआई जो है ये रोड और वाटरवेज के माध्यम से एक प्रकार की पूरी सप्लाई चेन, एक प्रकार की होम डिलीवरी करने का एक लक्ष्य है चाइना का। ओके, कि आपको कोई सामान चाहिए चाइना से, डोंट वरी, ये रास्ता जो है वो भी हम क्रिएट कर देंगे। तो चाइना ने यहाँ पर रोड डेवलपमेंट किया है कि ये सारे देशों को कनेक्ट करने की कोशिश की जा रही है। इसमें सिर्फ ऐसा नहीं है कि चाइना के प्रोडक्ट्स को बेचना है, वो ऐसा नहीं कहेंगे, वो तो यही कहेंगे कि हम आपके प्रोडक्ट्स खरीदेंगे, आप हमारे प्रोडक्ट्स खरीदेंगे, हमारे पास पैसा है तो हम यहाँ पर पोर्ट्स बनाते हैं ताकि प्रोडक्ट्स को ईजिली हम बेच सके, खरीद सके। हम यहाँ पर रोड बना दे रहे हैं ताकि ईजिली आपका सामान जो है वो हमारे देश में आ सके और हमारा सामान जो है वो आपके देश में आ सके। रियलिटी में क्या है? रियलिटी में यही है कि हम हम सब सा, सारा हम यानी कि चाइना सारा सामान पैदा करेगा और आपके देशों तक वो सामान जो है वो पहुंचाया जाएगा और बेचा जाएगा। दूसरी चीज़, आपके देश में अगर पानी की नदियां हैं और आपकी ज़मीन जो है वो काफ़ी फर्टाइल है, फॉर एग्जांपल यहाँ के कुछ ऐसे देश हैं, इस रीजन के कुछ ऐसे देश हैं जहाँ पर बहुत सारी नदियाँ हैं, तो यहाँ पर चाइना की कंपनीज जो हैं वो राइस प्रोडक्शन के लिए उनको एनकरेज कर रही हैं कि आप इतने राइस पैदा, चाइना जो है उसमें राइस कंज्यूम किया जाता है। और अभी मैं एक दो दिन पहले ही बात कर रहा था डेली फाइनेंशियल न्यूज़ एनालिसिस में, भारत की एक एवरेज है, भारत में एक किलो राइस को पैदा करने के लिए क्या आपको पता है कितना पानी इस्तेमाल किया जाता है? 3500 लीटर से लेकर 5000 लीटर लीटर 3500 लीटर से 5000 लीटर ऑन एन एवरेज इतना पानी जो है वो यूज़ किया जाता है to produce just one kilo rice in our country. शायद अलग अलग देशों की एवरेज जो है वो कम होगी, लेट्स से 2000 लीटर पर किलो राइस पैदा करने के लिए आपको इतना पानी चाहिए। तो ये पानी किसका इस्तेमाल हुआ? ये इन देशों का हुआ। आप तो उनको जो भी मार्केट प्राइस है वही देंगे, तो आपका पानी जो है वो यूज़ नहीं हुआ। फ्यूचर में ये भी बताया जाता है कि अगर वर्ल्ड वॉर थ्री होगा तो वो कोई मीन्स उसके पीछे मेन रीज़न जो होगा, you will be surprise to know, ये होगा पानी। और पानी को लेकर चाइना ने बहुत सारी तिब्बत से निकलने वाली जो नदियां हैं इनके ऊपर बहुत सारे बड़े बड़े डैम्स जो हैं वो क्रिएट कर दिए हैं ताकि पानी के ऊपर उनका कंट्रोल रहे। तो belt and road initiative basically एक प्रकार से रोडवेज के माध्यम से और वाटरवेज के माध्यम से, वाटरवेज के माध्यम से हम्बनतोता जो हैं, फिर यहाँ पर ये अफ्रीका के देशों में पोर्ट्स क्रिएट कर रहा है। यहाँ पर एक छोटा सा देश है जिबूटी, तो ये जिबूटी देश जो है ये चाइना का फर्स्ट मिलिट्री बेस बन गया। यहाँ पर दूसरे देशों के भी मिलिट्री बेस हैं, यूएसए का बेस है, आई थिंक फ्रांस का है, यूके का है। तो इन सारे देशों के साथ साथ अब चाइना ने भी, ये एक जिबूटी देश ना रहकर एक मिलिट्री बेस ही बन चुका है। फिर यहाँ पर देखिए चाइना पाकिस्तान इकोनॉमिक कॉरिडोर, जिसके बारे में हमने बहुत सारी बातचीत कर ली है। तो ये जो चाइना पाकिस्तान इकोनॉमिक कॉरिडोर है ये भी उनका एक मिलिट्री बेस ही बन जाएगा। वही तो वो उनका सपना है, ताकि भारत को भी वो पूरा यहाँ पर उनकी नेवी हो जाएगी, यहाँ पर नेवी होगी उनकी, यहाँ पर नेवी को पोस्ट कर देंगे। फिर बांग्लादेश और दूसरे ऐसे देश है तो यहाँ पर भी वो पोर्ट और ये सारी चीज़ें बना रहे हैं, ये म्यांमार में पोर्ट बना रहे हैं। तो पूरा अपना नेवल बेस यहाँ पर क्रिएट कर देंगे, भारत को वो घेर लेंगे। इसी प्रकार से दुनिया के अलग अलग देशों में उनकी नेवी पहुंच जाएगी। आज यूएसए के कुछ दुनिया में 150 जितने मिलिट्री बेस हैं, धीरे धीरे करके चाइना भी अपने मिलिट्री बेसेस को इंक्रीज करता जाएगा। तो ये एक बिग पिक्चर है इनका। फिर इसी के साथ उनका एक पोलार सिल्क रोड भी है। यहाँ पर मैप में नहीं है ये चीज़, लेकिन आपको पता है कि आप रशिया के ऊपर जाए तो पोलार रीजन जो शुरुआत हो जाती है, तो वहाँ पर भी वो इस प्रकार की कैपेसिटीज़ बना रहे हैं। फिर उनका ये जो डिजिटल, आई होप ये बी आर आई आपको क्लियर हो गया होगा। बहुत सारी चीज़ें मैंने आपको बी आर आई के बारे में बता दी हैं। डिजिटल सिल्क रोड, अब डिजिटल सिल्क रोड जो है उसमें वो क्या करना चाहते हैं, वो बेसिकली सॉफ्टवेयर और हार्डवेयर, हार्डवेयर यानी कि products, mobile phones, telecommunication equipment, wires etcetera, जो भी चीज़ें हैं, तो ये सारी चीज़ें हार्डवेयर वो बेचना चाहते हैं, और सॉफ्टवेयर यानी कि उनके एप्लीकेशन, उनकी सर्विसेज। तो ओवरऑल कंट्रोल किसका हो गया पूरी चीज़ों इंटरनेट और फाइव जी के ऊपर, चाइना का। तो ये एक बहुत ही इंपॉर्टेंट स्टेप है बी आर आई के ऊपर डिजिटल सिल्क रोड। अब डिजिटल सिल्क रोड उन्होंने जब क्रिएट करेंगे तो फिर उनके पास सारा डेटा आएगा, राइट। आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस का इस्तेमाल करते हुए वो दुनिया के अलग अलग देशों का, उनके लोगों का डेटा कलेक्ट करेंगे। डेटा कलेक्ट करने के बाद उसका एनालिसिस किया जाएगा। उनका एनालिसिस करने के बाद उनको पता चलेगा कि किस देश में किस पर्टिकुलर प्रोडक्ट की सर्विसेज की आवश्यकता है, फिर वो वही चीज़ें पैदा करेंगे और ज़्यादा टारगेटेड मार्केटिंग। आपको आज नहीं लेकिन दो दिन के बाद क्या चाहिए अगर वो मुझे पता चल जाए, आपको छः महीने के बाद रफली आपके बर्थडे के ऊपर क्या कौन-कौन सी चीज़ें जो हैं वो आपको चाहिए, अगर वो मुझे पता चल जाए तो मैं ऐसी मार्केटिंग स्ट्रेटेजी डिज़ाइन कर सकता हूँ कि आप उस पर्टिकुलर चीज़ को ख़रीदेंगे ही। तीन चार ऑप्शन आपके सामने होंगे, लेकिन तीन चार कंपनीज जो हैं, सारी की सारी कंपनीज जो हैं वो चाइनीज़ कंपनी होगी। तो इवेंचुअली पैसा कौन बनाएगा? चाइना। तो this is a big game that we are talking about. Made in China और स्टैंडर्ड सेटिंग, ये उनका एक सपना है। चाइना ऑलरेडी मेड, बहुत सारी चीज़ें चाइना में बनती है, लेकिन उनका एक स्पेसिफिक टारगेट है मेड इन चाइना 2025, लगभग सारी चीज़ें चाइना में ही बने और 2035 तक दुनिया की कुछ ज़्यादातर प्रोडक्ट्स में जो स्टैंडर्ड होंगे, कौन सी चीज़ें अच्छी है, कौन सी चीज़ों का स्टैंडर्ड क्या होना चाहिए, जो हमारे देश में आईएसआई और दूसरे ऐसे स्टैंडर्ड्स हैं, तो ऐसे क्वालिटी स्टैंडर्ड्स सेट कौन करेगा? चाइना करेगा। आज दुनिया को ये लग रहा है कि चाइना के स्टैंडर्ड्स जो हैं वो चाइना के लिए है, लेकिन पता भी नहीं चलेगा कब चाइना के स्टैंडर्ड्स जो हैं वो दुनिया के स्टैंडर्ड्स बन जाएंगे। चाइना में भी एक बहुत बड़ा बदलाव चल रहा है। चाइना में जो समाज है चाइना का, चाइना की जो सोसाइटी है, उसके लोग जो हैं वो धीरे धीरे बूढ़े भी होते जा रहे हैं, उनकी एज जो है वो बढ़ती जा रही है। एवरेज एज जो है चाइना की वो काफ़ी ज़्यादा हो गई, समवेयर अराउंड फोर्टी फोर्टी फाइव ऐसी उनकी एवरेज एज है। दूसरी चीज़ है कि चाइना में जिस प्रकार से इकोनॉमिक डेवलपमेंट हुआ, ग्रोथ हुआ, तो चाइना में वेजेस जो हैं, पहले आपका देश गरीब था तो आप सौ रुपये पूरे दिन सौ रुपये में भी काम कर लेंगे, लेकिन आज चाइना का कुछ मिनिमम वेज तीन डॉलर के आसपास है। तो अब चाइना में चीज़ें जो हैं वो थोड़ी एक्सपेंसिव हो गई है। वहाँ पर जो factory of the world China का जो एक टैग था, अब वो धीरे धीरे टैग जो है वो वैनिश हो रहा है और चाइना में भी 600 मिलियन जितने लोग जो हैं वो काफ़ी गरीब लोग हैं। तो अभी कुछ टाइम पहले की बात है, ली केक्यांग जो उनके चाइना के प्रीमियर है, तो उन्होंने ये बताया कि ये चाइनीज़ 600 मिलियन चाइनीज़ लोगों को हमें गरीबी की चपेट से बाहर निकालना है, तो इनके लिए चाइना जो है ये सारी चीज़ें, जो पूरा बी आर आई और जो भी ये फोर लेयर्ड केक जो मैंने अभी आपको एक्सप्लेन की, तो ये चाइना कर रहा है। अब डीग्लोबलाइजेशन होने लगा है। एक तो मिस्टर ट्रंप के आने से ऊपर से आया कोविड नाइन्टीन, तो कोविड नाइन्टीन की वजह से दुनिया के बहुत सारे देश जो हैं वो अपने ही देश में पूरी सप्लाई चेन को रखने की कोशिश कर रहे हैं कि चाइना में अगर आप चीज़ें, फॉर एग्जांपल यूएसए को एक बहुत ख़राब अनुभव हुआ। आज तक ये जो पीपी किट्स हैं, फिर मास्क हैं, ये सारी चीज़ें चाइना बनाता था। तो जब ये कोविड नाइन्टीन, ये कोरोना वायरस स्प्रेड होने लगा तो यूएसए ने बताया कि हमें इतने लाख मास्क चाहिए, तो चाइना ने बताया अभी नहीं भेज सकते, पहले हम हमारे देश के लिए बनाएंगे, उसके बाद जो भी हमारे एक बार फुलफिल हो गए उसके बाद हम आपको बेचेंगे। तो ये एक जस्ट एग्जाम्पल है कि फ्यूचर में अगर ऐसी कोई चीज़ें होती है तो फिर मैं सब इसी इस इन्हीं सारी चीज़ों को, ख़तरों को ध्यान में रखते हुए कार प्रोडक्शन भी अब नेशनली होगा कि दुनिया के अलग अलग देशों से चीज़ें ना मंगवाए, जो भी चीज़ें आपको बाहर से चाहिए वो यहाँ पर पैदा करें। तो ये सारी चीज़ों की इम्पैक्ट जो है वो चाइना की इकोनॉमी के ऊपर भी हमें देखने को मिलेगी। फिर यूएसए, जापान जैसे देशों ने नॉन चाइनीज़ 5G नेटवर्क को ढूँढने की शुरुआत कर दी है। जैसे मैंने आपको बताया कि यूके जो देश है ये चाइना के इक्विपमेंट्स को और सारी चीज़ों को मंगवा रहा था, लेकिन अब यूके जो है वो भी, यूके और दूसरे यूरोपियन कंट्रीज़ जो हैं वो भी दूसरी चाइना नॉन चाइनीज़ कंपनीज को स्कैन कर रहे हैं। ऐसी सिचुएशन में चाइना पूरी कोशिश करेगा कि भारत जो है उसका दिल जीता जाए। अब ये साम दाम दंड भेद जो भी जितनी भी चीज़ें पॉसिबल हैं वो सारी चीज़ें पॉसिबल वो ट्राई करने की कोशिश करेगा चाइना। हमारे ऊपर, हमारे साथ बॉर्डर इश्यूज क्रिएट कर सकता है, हमारे ऑयल इंस्टॉलेशन के ऊपर अटैक किया जा सकता है, साइबर अटैक किया जा सकता है, नॉन टैरिफ बैरियर हमारे ऊपर लगाए जा सकते हैं, सोशल मीडिया का दुरुपयोग किया जा सकता है, हमें जो ये जो एक्टिव फार्मास्यूटिकल इंग्रेडिएंट्स हैं उसकी सप्लाई बंद करने की धमकी मिल सकती है या फिर वो बंद कर सकते हैं। हमारी जो जो ये टेलीकम्युनिकेशन कंपनीज़ हैं तो उनके ऊपर नुकसान पहुंचाया जा सकता है और ऑलरेडी हमारी ये टेलीकम्युनिकेशन कंपनी जो है वो लॉस में चल रही है, उनके ऊपर बहुत बड़ा कर्ज है और ऊपर से चाइना उनके उनके ऊपर और ज़्यादा इश्यूज क्रिएट करेगा तो इवेंचुअली गवर्नमेंट को ही बेल आउट यानी कि इन कंपनीज को पैसे देकर उनको सर्वाइव सर्वाइवल मोड या फिर वेंटिलेटर पर रखना पड़ेगा, you know. तो इस प्रकार से डैमेज क्रिएट करने की कोशिश की जा सकती है। तो ऐसी ऐसी सिचुएशन में भारत क्या कर सकता है? द बेस्ट इज़ जो फिनलैंड की ये नोकिया है, फिर एरिक्सन, तो ये सारी कंपनीज जो यूरोपियन 5G इक्विपमेंट मैन्युफैक्चरर्स हैं उनके साथ हम टाई कर सकते हैं। अभी कुछ दिनों पहले हम बात कर रहे थे कि वियतनाम ने यूरोपियन यूनियन के साथ फ्री ट्रेड एग्रीमेंट कर लिया। हम एक लंबे टाइम से नेगोशिएशन कर रहे हैं, तो इसके ऊपर हमें जल्द से जल्द काम करना चाहिए। फिर यूके एक क्लब बना रहा है डी टेन, इसमें दस डेमोक्रेटिक कंट्रीज, इसमें जी सेवन नेशंस हैं, ऊपर से इंडिया है, साउथ कोरिया है और ऑस्ट्रेलिया है। तो ऐसे ग्रुप्स के पार्ट भी हमें, मीन्स ऐसे ग्रुप का पार्ट हमें बनना चाहिए। और ऐसे सिचुएशन क्रिएट की जा सकती हैं कि जो चाइना में 600 मिलियन गरीब लोग हैं उनको जो चाइना की सरकार उनको जो मौका देना चाहती है वो मौका ना मिले, क्योंकि चाइना का जो चाइना जो उनको अपॉर्चुनिटी देना चाहती है उससे दुनिया का नुकसान हो रहा है। तो इट इज़ बेटर कि वहाँ पर अगर कोई क्रांति आ जाए, रेवोल्यूशन आ जाए, तो फिर चाइना का पॉलिटिक्स जो है वो चेंज हो सकता है। तो चाइना के लोग ही ये कर सकते हैं, लेकिन इसके लिए दुनिया को यूनाइट होना पड़ेगा। Moving on to next item. बहुत सारी बातें हमने की चाइना के बारे में। आज का टॉपिक थोड़ा ज़्यादा ही एक्सटेंड हो गया, बट I am sure आप बोर नहीं हुए होंगे और आपको बहुत सारी चीज़ें जो हैं वो जानने को मिली होगी। आज का लेक्चर जो है ये मीन्स जैसे मैंने बताया कि मैं सिर्फ एक ही टॉपिक डिस्कस करने वाला था, लेकिन कुछ यहाँ पर टॉपिक्स है तो चलिए इनको भी देख लेते हैं। 6 July 2020 को यूएसए ने यूएन को नोटिफाई किया है कि यूएसए डब्ल्यूएचओ में से बाहर निकल रहा है। 29 मई को मिस्टर ट्रंप ने ये अनाउंस किया था, क्योंकि डब्ल्यूएचओ के ऊपर ये इल्ज़ाम है कि ये चाइना चाइना सेंट्रिक बन चुका है। हो सकता है कि फ्यूचर में कांग्रेस या फिर जो कोर्ट है वो इस डिसीजन के ऊपर एक बैन लगा दे और डेमोक्रेटिक चैलेंजर जो हैं, डेमोक्रेटिक पार्टी के चैलेंजर जो बिडेन, तो उनका ये क्लेम है कि अगर वो प्रेसिडेंट बनेंगे तो यूएसए को इसमें से बाहर निकलने नहीं देंगे, डब्ल्यूएचओ में ही रहेंगे। अगर डब्ल्यूएचओ में से यूएसए निकल जाता है तो डब्ल्यूएचओ के लिए बड़ा नुकसान है। हर साल यूएसए 450 मिलियन डॉलर फंडिंग के तौर पर डब्ल्यूएचओ को प्रोवाइड करता है, टेक्निकल एक्सपर्टीज प्रोवाइड करता है अपनी। और एक चीज़ यूएसए को समझनी चाहिए कि डब्ल्यूएचओ जो है उसके पास बहुत ही लिमिटेड पावर्स हैं। 2005 में एक रिवीजन किया गया था इंटरनेशनल हेल्थ रेगुलेशन, जिसमें अगर किसी देश में ऐसी कोई चीज़ है पेंडेमिक टाइप, तो ये रिपोर्ट करना जो है वो उस देश की रिस्पॉन्सिबिलिटी होगी, लेकिन डब्ल्यूएचओ के पास ऐसे कोई पावर्स नहीं है जिस पावर्स का इस्तेमाल करते हुए वो स्ट्रिक्ट चेकिंग कर सकें। तो मुझे लगता है कि this is the right time कि हम डब्ल्यूएचओ को और ज़्यादा पावरफुल बनाएं। यूएसए इसमें से निकल जाएगा तो क्या होगा, वैक्यूम क्रिएट होगा, और ये वैक्यूम कौन भर लेगा, ये जगह जो खाली होगी वो चाइना भर लेगा। कल हम बात कर रहे थे कि 15 ऐसे यूनाइटेड नेशंस के इंस्टीट्यूशंस हैं जिसमें चाइना के डिप्लोमेट उसके उसके हेड बन चुके हैं, तो एक और मौका उनको मिल जाएगा। तो ये नहीं होने देना है। जो अब अभी तक हमने जो डिस्कस की 5G के साथ जुड़ी हुई जो डिस्कशन की, तो ये गैप्स क्रिएट करने से कुछ नहीं होगा, यूएसए को रिफॉर्म्स के बारे में सोचना चाहिए। और फिर दूसरी एक चीज़ ये हो जाएगी कि डब्ल्यूएचओ में जो रिसर्च हो रही है, डब्ल्यूएचओ के मेंबर्स जो रिसर्च कर रहे हैं और यूएसए जो रिसर्च कर रहा है, उसके बीच में भी एक गैप आ जाएगा, जो नॉलेज का आदान प्रदान है वो बंद हो जाएगा। Moving on to next item, owning up to criminalisation in politics. आप जानते हैं डियर फ्रेंड्स, हमारे देश में सक्सेस, जो पॉलिटिक्स में सक्सेस होना है तो दो चीज़ें चाहिए, एक है मनी, एक है मसल, यानी कि थोड़े बहुत गुंडा टाइप लोग और जिनके पास पैसे हैं। अगर ये कॉम्बिनेशन है तो फिर आप इलेक्शंस जो हैं वो जीत जाएंगे। और ऐसा मैं नहीं बता रहा हूँ कि ये अच्छी बात है, what I am saying is कि दुखद बात है कि ये चीज़ जो है पैसे और अपने बाहुबलीपन की वजह से लोग जो हैं वो पॉलिटिक्स में एमएलए एमपी जो हैं वो बन जाते हैं हमारे देश में। फरवरी 2020 को सुप्रीम कोर्ट ऑफ इंडिया ने एक बहुत ही इंटरेस्टिंग डिसीजन लिया है। डिसीजन ये है कि अब पॉलिटिकल पार्टीज को ये एक्सप्लेन करना होगा कि आपने अगर किसी क्रिमिनल को टिकट दी है तो उस व्यक्ति को टिकट क्यों दी है, आपकी पार्टी में जो नॉन क्रिमिनल व्यक्ति हैं उनको टिकट आपने क्यों नहीं दी। अगर आपने ये एक्सप्लेनेशन नहीं दिया तो ये कोर्ट ने जो ऑर्डर दिया है, ये जो हम कहते हैं कि कोर्ट की तौहीन है, कंटेम्प्ट ऑफ कोर्ट है, यही होगा। और कोर्ट ने यह भी बताया है कि आप ऐसा नहीं कह सकते कि विनेबिलिटी, कि अगर कोई क्रिमिनल है, बड़ा नाम है, बाहुबली है और उसके पास पैसे हैं तो इसकी वजह से वो जीत जाएंगे, तो ये रीज़न जो है ये वैलिड नहीं होगा। बिहार में जो इलेक्शंस होने वाले हैं 2020 में, अक्टूबर 2020 में, तो इस इलेक्शन, ये पहला इलेक्शन होगा जहां पर इस चीज़ को ट्राई किया जाएगा। आज तक ऐसा था कि आपको जो, अगर आप कैंडिडेट हैं तो फिर आपको ईसीआई को यानी कि इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया को सारी डिटेल्स प्रोवाइड करनी है, लेकिन अब पहली बार ऐसा होगा कि पॉलिटिकल पार्टीज जो हैं उनको भी एक्सप्लेनेशन देना होगा कि उन, उन्होंने इस पर्टिकुलर व्यक्ति को टिकट जो है वो क्यों दी है। 2004 में 24% हमारे एमपीज जो हैं वो क्रिमिनल थे, 2009 में 30%, 2019 में 34%, बेग पार्डन, 2014 में 34% और 2019 में 43% हमारे एमपीज जो हैं उनके खिलाफ क्रिमिनल केसेस चल रहे हैं। पॉलिटिक्स का एक बहुत बड़ा रोल है। पॉलिटिक्स हर जगह पर, इसका मीन्स जो पॉलिटिक्स यानी कि not dirty politics, I am talking about real politics. Politics जो है, पॉलिटी जो है वो आपको हर जगह पर, आपकी ब्यूरोक्रेसी में, बिजनेस के डिसीजंस, सिविल सोसाइटी, मीडिया, हर जगह पर पॉलिटिकल डिसीजंस का डायरेक्ट इनडायरेक्ट इम्पैक्ट हमें देखने को मिलता है। तो अगर पॉलिटिक्स ही वायरस, क्रिमिनल वायरस से इन्फेक्टेड है तो फिर हम उनसे क्या एक्सपेक्टेशन रख सकते हैं। आजकल तो ये भी हो गया है कि इलेक्शन का रिजल्ट कुछ भी क्यों ना हो, हॉर्स ट्रेडिंग यानी कि आप एम एल एज, एम पीज़ को खरीद लेंगे, राइट, और आपकी पार्टी सत्ता पर आ जाएगी। इलेक्टोरल बॉन्ड्स में भी बहुत सारे फॉल्ट्स हैं, लेकिन फिर भी ये चल रहा है। और सबसे बड़ा प्रॉब्लम ये है कि हमारे देश में लॉ का एनफोर्समेंट जो है, जजमेंट जो है वो बहुत डिले होता है, लॉ का एनफोर्समेंट काफ़ी वीक होता है क्योंकि पुलिस और ये सारी एजेंसीज को होम मिनिस्ट्री कंट्रोल करती है, यानी कि विनिंग पार्टी जो है उसका एक बहुत बड़ा इम्पैक्ट होता है और जजमेंट और इंडिपेंडेंट, जुडिशियरी इंडिपेंडेंट है, लेकिन उनको पता है कि केस जो है वो एक लंबे टाइम तक चलता ही रहेगा, इज़न्ट इट, कि 10 साल, 15 साल, 20 साल तक केस जो है वो चलता रहेगा और इसमें बीच में बहुत सारी ऐसी चीज़ें हो सकती हैं जो पूरा केस ही जो है वो वीक करते हैं। तो जब तक लोग नहीं सुनेंगे, जब तक लोगों की चेतना जो है वो अवेकन नहीं होगी, तब तक ये बदलाव, मीन्स सुप्रीम कोर्ट ने जो बदलाव किया है ये बहुत ही अच्छा है। बहुत सारे लोगों का ये भी कहना है कि ऐसे बदलावों से कुछ नहीं होगा, लेकिन स्टेप बाय स्टेप ज़्यादा से ज़्यादा लोग अवेयर होते जा रहे हैं, ज़्यादा से ज़्यादा एन जी ओज़ और ऐसी जो चीज़ें हैं, जो भी ऐसे इंटरेस्टेड पार्टीज़ हैं, वो धीरे धीरे उनकी आंख जो है वो खुलती जा रही है, वो चीज़ों को और अच्छी तरीके से समझते जा रहे हैं। यंगस्टर्स काफ़ी अच्छी तरीके से पॉलिटिक्स को अब उसमें इंटरेस्ट लेते हैं। तो ये जो रिफॉर्म्स 2002 से सुप्रीम कोर्ट ने स्टेप बाय स्टेप किए हैं, एक बात तो माननी पड़ेगी कि हमारे देश में पॉलिटिकल रिफॉर्म्स में बहुत बड़ा रोल प्ले किया है सुप्रीम कोर्ट ने। करप्शन हो, ये सारी चीज़ों में पॉलिटिकल सिस्टम ने तो कोई भी रोल प्ले नहीं किया, कोई भी स्टैंड उन्होंने नहीं लिया। सुप्रीम कोर्ट जब से मीन्स सुप्रीम कोर्ट को ही कुछ ना कुछ स्टेप्स जो हैं वो उठाने पड़ते हैं। तो दिस इज ऑन अस।
एज सिटीजन्स अगर हम, देखिए एक बहुत ही सिंपल लैंग्वेज में अगर आपको बताऊं, आप जो भी आपकी पॉलिटिकल पार्टी से डिमांड करेंगे वो चीज़ आपको वो सप्लाई करेंगे। अगर आपको बाहुबली नेता चाहिए तो वो आपको मिलेगा। अगर आपको एक बहुत ही एजुकेटेड, बहुत ही सेंसिबल व्यक्ति चाहिए, एजुकेशन हो ना हो that's a different thing, it's not always necessary, debatable चीज़ है, लेकिन एक सेंसिबल व्यक्ति जिसके प्रति, जिस जिसके अंदर देश के प्रति एक प्यार हो, राइट, वो पेट्रियोटिक एक व्यक्ति हो कि जो देश को प्यार करता हो, देश की जो बेसिक वैल्यूज़ हैं उसको एक आदर्श मानकर चलता हो, ऐसे पॉलिटिकल लीडर्स आपको चाहिए तो भी पॉसिबल है। उसकी डिमांड क्रिएट करनी पड़ेगी। डिमांड जो है वो हम ही क्रिएट कर सकते हैं। आप सोचिएगा इसके बारे में, this is a very interesting thing. India global week 2020 इसकी शुरुआत कर दी है और थीम जो है यह है be be the revival India and better new world. एक बहुत ही इंटरेस्टिंग पॉइंट यहाँ पर प्राइम मिनिस्टर ने बताया है कि इंडिया जो है ये टैलेंट का पावर हाउस है और भारत के लोग जो हैं, ये मुझे सबसे इंटरेस्टिंग पॉइंट लगा कि भारत के लोग जो हैं ये नेचुरल रिफॉर्मर हैं। हमारे देश में बहुत सारी you know society में भी बहुत सारे इश्यूज थे, uh, बहुत सारे इकोनॉमिकल प्रॉब्लम्स थे हमारी सोसाइटी में, लेकिन ये सारी चीज़ों को हमने रिफॉर्म किया। इसे धीरे धीरे करके सारे बड़े बड़े बदलाव जो हैं वो हमें हमारे हम, हमने हमारे देश में जो है वो आ, किए हैं। तो this is a very interesting point जो उन्होंने बताया है और बाकी उन्होंने जो बेसिक चीज़ें बताई है वो आप देख लीजिएगा। Right, ministry of health affairs से भी एक कोरोना वायरस को लेकर अपडेट है। uh, हमारे राजनाथ सिंह साहब जो हैं uh, वो छः नए ब्रिजेस को इनोग्यूरेट करेंगे और इंडिया और European Union summit fifteenth meeting जो है वो फिफ्टींथ July को होने वाली है। और प्राइम मिनिस्टर साहब आज 750 मेगावाट वाला सोलर प्रोजेक्ट रेवा जो मध्य प्रदेश में वहाँ पर इनोग्यूरेट करेंगे। That's everything in today's discussion. Thank you very much for watching this video. आज का वीडियो आपको कैसा लगा वो ज़रूर बताइएगा। क्या बीआरआई के बारे में जो मैंने आपको इन्फॉर्मेशन दी है उससे आपको बीआरआई का ओवरऑल नेचर जो है वो क्या पता चल गया? अगर हाँ, then do let me know in the comment section. Thank you very much for your love and support and God bless you all. I will see you soon with the daily financial news analysis. Enjoy your studies. जय हिंद।